नमस्कार में निश्या आप देख रहे हैं बिग न्यूस आईए बढ़ते हैं खबरों की ओर अमर्पूर्थाना छेत्री के बलीकित्ता गौँ में तांतरी का आरोप लगाते हुए एक हदेड की दवंगों ने कुदाल से पीट पीट कर हत्या कर दी मिर्टक बलीकित्ता गौँ निवासी राजेंद्र मांजी और वहिरन मांजी बताया गया मामने को लेकर मिर्टक की पत्नी शुस्मा देवी ने बताया कि हम अपने पती के साथ बलीकित्ता भहियार में गोभी की निकाई गुड़ाई कर रहे थे तभी हमारे गोतिया विजय मांजी, मुसो मांजी, विहारी मांजी समेत अनी लोग आकर गाली गलोज करने लगे जब तक मैं कुछ समझ पाती उक्ते लोगों ने कुदाल से पती के उपर तावर तोड़ परहार करने लगे मैं भागते हुए गौँ पहुचकर ग्रामीनों को इसकी सूशना दी, जब तक ग्रामी घटना स्थर पर पहुचे तब तक पती की मिर्तियों हो गई थी मौके पर मिर्तक के पुद्र रिकेश कुमार ने बताये कि पाच महपूर्फ हमारे गोतियाल जबरन मेरे पिता पर तांत्रिक का आरूप लगाते हुए तमवर तभा करते थे कई बार गौ में पंचायती भी हुई, मामले को लेकर अमरपूर थाना में लिखित आवेदन देकर कारवाही की मांग की थी विपक्षियों के द्वारा बांट भी बनवाया गया था, विपक्षि आए दिन मेरे पिता को जान मारने के धमकी देते आ रहे थे आज आखिर विपत्तियों ने मेरे पिता की जान ले ही ली, उधर दूसी तरफ घटना की सूशना मिलते ही थाना ध्यक्ष अरविंद कुमार राय, अवर निरक्षक राजेस कुमार सेंग, साहयक, अवर निरक्षक महिश्वर पासवान, पुलीस करीमियों के साथ घटना लिख रहे थे, ग्रामीनों ने बताया कि मिर्तक काफी मिर्दूल स्वभाव के व्यक्ति थे, मिर्तक मजदूरी कर अपना और अपने परिवार का भरन पोशन करते आ रहे थे, मिर्तक को दो बेटे हैं, जिसमें बड़ा बेटा राजेस मांशी दिल्ली में रहकर मजदूरी करते हैं, जबकि छोटा वेटर रिकेस कुमार अमरपूर पेशोर पंपर कार्यत हैं, मौके पर थाना धेक्ष अर्विंद कुमार राई ने बताये कि हत्ता में शामिल तीन लोगों को गिरफतार करते हुए घटना में परियुक्त कुदार ब्रामत कर लिया गया है उसके बाद थाना में पेश किये थे कागच जिसके पंच दुआरा फशला हुआ, फशला होने के बाद बोला आज के बाद हम कभी कुछ नहीं करेंगे, जो कि आज उसने मेरे पिता जी को मार कर वयार में मार दिया अमरपूर थानाच छेत्र के पाठकी गौँ में बिजली के करंट लगने से एक महिला मुर्चित हो गई, गंभीर इस्सिती में महिला को इलाज के लिए रेफर अस्पतार लाया गया, जहां डॉक्टर मुकेस कुमार के द्वारा जखमी फंटूस मंडल की पत्नी सरीता ले गए, जहां प्रात्मिक उपचार कर डॉक्टर ने बहतर इलाज के लिए अमरपूर अस्पताल भेज दिया, भागलपूर में एक बार फीर तीन तलाग का मामला सामने आया है, दरसल NTPC थानाच छेत्र निवासी एक महिला ने अपने पती मोहिन अंसारी पर मारपीट कर लाने और तीन तराग देने का आरोप लगाया है, पिडिता नियाय के लिए लागातार ठानाग डियाईजी कारिले, वो SSP कारिले का चक्कर लगा रही है, बाबजुद उसको नियाय नहीं मिल पा रहा है, आज फिर पिडिता महिला मानवा अधिकार संगटन के सदस्यों के स साथ SSP कारिलाई पहुंची, और SSP नितासा गुडिया समिल आविदन दिया, SSP ने उन्हें जाच करवा कर कारवाई करने का अश्वासन दिया है, पिडिता ने बताए कि 4 नवंबर 2017 को उसकी साधी काजिपूर कहलगाउं के मुहिन अंसारी से हुई थी, दो साल से ससुराल पारे लगातार दहेच के लिए परतारित कर रहे थे, जबकि साधी के समय उन लोगों की सारी डिमांड पूरी कर ली गई थी, पिडिता ने बताए कि उसका गर्वपात भी करा दिया गया, और मारपीट की जा रहे थी, और 3 अक्तुबर 2020 को वीडियो कॉल पर तरात दे दिय हम नियाए के लिए SSP कारीले पहुचे हैं, उमीद है नियाए मिलेगी, वरहाल देखना अब ये होगा, कि अब भी पिरता थाना और वर्य पुलिस अधिकारियों का दर्वाजा खटकटाती है, या फिर उसे नियाए मिलेगा एक तरफ जहां COVID-19 की वैक्सीन आने से आमजनों में खुसी का महौल है, वहीं दूसरी तरफ कुरोना के नए स्ट्रोण ने एक नई चिंता पैदा कर दी है, दरसल ब्रिटेन से भारत लोटे कई लोगों में कुरोना वाइरस के नई रूप के संकरवन की पूस्टी हुई है जिसे लेकर नौगच्या पुलीस पर सासन चुस्त दूस्त नजर आ रही है, जहां नौगच्या के पुलीस अधिक्चक सुसांत कुमार सरोच के निर्देश पर पुलीस जिला नौगच्या के विभी ने चेतर में सखन माक्स चेकिंग अभ्यान चलाया जा रहा है, इसी कड हिदायत दे कर छोड़ा गया, कई लोगों ने चेकिंग किये सिति भाप का निकल गये, जबकि अधिकांस बिना माक्स पहने व्यक्ति पुलीस की पकड़ में आ गये और चालान कटवाना पड़ा, वहीं कई लोग बहानावाजी करते दिखें, लेकिन पुलीस के सामने उनकी एक ना चली, और अंत में चालान कटवा कर आगे बढ़ना पड़ा, खवर लिखे जाने तक नौगच्या थाना छेत्री के अनुमंडल कारिलाई समीप एनेच 31 पर बिना माक्स के घूम रहे 50 लोगों से 50-50 रुपे का चालान काटा गया, नौगच्या अनुमंडल पुलिस पधादिकारी दिलीप कुमार ने कहा कि ब्रिटेन से भारत लोटे कई लोगों में क्रोना वाइरस के नए स्ट्रेंड की पूस्टी हुई है, जिससे लेकर नौगच्या एसपी सुसांत कुमार सरोज के निर्देश पर पुलिस जीला नौगच्या थाना छेत्री में सगन मा पारेले के सीओ वा सभी थाना के थाना अध्यक्ष को माक्स चेकिंग के साथ लोगों में माक्स पहनने को लेकर जागरू करने का निर्देश दिया गया है, जिससे हम सभी क्रोना वाइरस के नए स्ट्रेंड का डटकर सामना कर सकेंगे, और लोग पहले की तरह फिर से माक्स पहन कर घर से बाहर निकले, अभी सदियो साहब और हमारे नेत्रितों में मास्क पहन किया रहा है, उपर से आदेश है कि अभी से लेके साथ दिन तक मास्क पहन का ड्राइव चलेगा, जिसमें लोगों को जागरूप करना है कि वो मास्क पहने, चुकि कुरोना का नया स्ट् नौगचिया अनुमंडल अस्पताल इस्थित COVID-19 टीका करन सेंटर पर मंगलवार को कुल 50 परंट लाइन वरकरों का टीका करन किया गया, इसमें पुलिस पधादिकारी वो पुलिस कर्मी नगर पंचायत के कर्मी वो और पीफ के जबानों का टीका करन किया गया, अब तक कि इसलिए वैसे इतना ही, फिर होगी मुलकात, तब तक कि नहीं नमस्कार